शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें तो बास चेंता है भूल जाएए परेशानिया भूल जाएए और मस्त हो जाएए विजिए मस्त होना बड़ा जरूरी गलत वहीं कभी मत पालिये जेतनी सुंदर लड़कियां वेठी है आपको कह रहा हूं गलत वहीं मत पाला है जो लड़के ना तुम्हें बहुत बेवकूफ सब्सक्राइब करें पाला जरूरी है यह तो बेवकूफ बनाते रहेंगे पर इनकावी वक्त आता है आजकल क्या टेक्निकल बड़ा हो गया नकाम सब्सक्राइब कर चीज टेक्नोलोजी से हो रही है तो एक अजकल मेरे कुण नया पता चला पहले फोन में पासवर्ड वो अब वाइस पासवर्ड आने लग गया आवाद से कुल जाए लवी आपसवर्ड कोई सेट कर रहा था लाड़का अब जसक्त कर रहा था बोला लगा विछ ने कुट्टा भूंक लिया अब वो कुट्टे का ढूंड रहा है अब जब फोर्ड भोले कुट्टे की जुरत पड़े था समस्य हो जाती है इतना टेक्निकल हो गया माहॉल के मैं एक शादी में लेया काफी देर तक किसी ने कुछ नहीं पूछा ये उस जमाने की बात है जब शैलेश्वर्ड शैलेश ने दो फिर तो ऐसे दिकत आती ही दइve ऐसी जगे थे जा कोई नहीं जानता था अब शादी में गए अब में को समझ भे नहीं हमें नहींगे ये क्या है इसका कोई कहीं दिना ए फिर में स्टेज पे गया लिफाफा दिया जैसे लिफा दिया मेरे फॉन पे गोटी पी आया फिर ओटी पी जाके काउंटर पे दिखाया तब खाना मिला इतने ट्रीटियलों है हम लोग कुल मिला के बाद यह है अब बुरे वक्त में काम कौन आता है जो में मुस्कुराइट दे जो हसी दे चौकलेट दे पैसे दे लिए कुछ लोग होते हैं बड़े नककटे मांगने पर भी नहीं देते हैं और जो मांगने पर ना मिले उसे चीनना पड़ता है और हसी अगर ना मिले पुद्रत से चीन लो उसे क्योंकि यह आपका हक है हसी है खूब हसी है जम के हसी है जोरदार हसी है तालिया बजाईयर कहिए वाँ भाई वाँ हरा साथ तीन वो लोग हैं जिनके जीव में हसी हैं मुश कर्आट है कॉर्ण के पास कविताः और जिनके पास कविताः होती हैं वह बड़े बड़ विशेष होते हैं और इसलिए मेरा ये फैसला है कि मैं देश भर में जहां भी कहीं प्रतिभाएं हैं, उन्हें ढूंड के लाऊंगा, और इस कैमरे के सामने खड़ा करूँगा, और दुनिया को बताऊंगा, कि देखी, प्रतिभाएं के लिए बड़े शेहरों की जुरुत नहीं होती, प्रतिभाएं बड़े स्कूल और कॉलेजिस की महताज नहीं होती, प्रतिभाएं किसी संपन परिवार में पैदा होने की जुरुत नहीं होती, प्रतिभाएं गाओं में भी बसती है, खेड़ों में भी बस्ती है गलियों में बस्ती हम उन्हें उठा के लेकर आएंगे और आज जो प्रधवाइं हमारे बीच में में उनसे आपका पर्शे कराना चाहता हूं आज दो लोग ऐसे हैं तीन में से जिने पहली बार वाववया ने बुलाया और उन में से एक जो बीच में बैठे मिल्कुल दूला बनके क्या भाग्य है आज तेरा है नीले नीले अंभर पर इधर भी खूबसुरत चेहरा इधर भी खूबसुरत चेहरा जैसे इका वीपन ने होट काड लिये मेरा कामी बेवेशन वीपन मुझसे कुछ नहीं बचता पर मुझे ये रियक्शन समझ में नहीं आया कि मनका इधर भी कूपसरों इधर क्या इसे रहत है इस इ vrijक्षन का अर्थ समझाजहे माईक है जालू है सर यह क्वेशे ही हो गया इसे कैसे हो गया इनका तो नहीं हो आवारा तो नहीं हो आ di वा लटकन का तो नहीं हो कुई जवाब नहीं है और शिवा अगर कोई चीज करो तो जवाब दो कैसे हो गया ऐसे ऐसे हो गया ऐसे ही पत्नी घर पे देखेगी ना ये एपिसोड तब बताएगी कि ऐसे कैसे हो गया है ना अगली बात ऐसे को कि वाप भी बाजार अच्छा ओड़ चपाने ये को रियक्शन ये है थेंक्यू कोई कैसे एपिसोड में मुझे बुलाया थेंक्यू कहने की बात है रहना बोला माइक पे थेंक्यू सेरो थेंक्यू सेरो ये होना चाहिए ना थेंक्यू भई इधर भी खूबसूरत चेहरा है इधर भी खूबसूरत चेहरा है काश ये दोनों कहपाती के बीच में भी है लेकिन चहरा को है और वो आज से चहरा बन जाएगा क्योंकि पहली बार वाभी वा के मंच पे आया है वो जब कविताएं सुनाएगा तो सारे देश के लोग कहेंगे कि भई ये जो तो राजस्थान में डूंगरपुर जिला है उसमें जो सागवाड़ा एक तहसील है जो चोटा सा कसबा है उस सागवाड़ से आपने किसीने नाम नहीं सुना होगा यहाँ पे लेकिन वो कसबा है शेशी पांडे मुल्तह चत्रकूट की रहने वाली हैं लेकिन दिल्ली में रहती हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि शेशी का सेंस अफ यूमर बड़ा लाजवाब है ठोकी महिला है, ज्यादा तर उनसे यह उमीद की जाती है कि वो हास्ते न लिखती होंगी यहाँ से नहीं कहती होंगी लेकिन शेशी वो काम करती है और बड़े अच्छे ढंक से करती है वो भी पहली बार वाभाई वाँ में है हम स्वागत करते हैं शेशी पांड़े इधर शुकला जी बैठे में यह मनीशा शुकला है जो दिल्ली से आती है यूं तो यह एक बड़ी संस्थान में काम करती है लेकिन कविताओं भी खुब करती है और अपने गीत से लोगों को रिछाती है और आज भी अपने गीत से लोगों को रिछाएंगी नाम इनका मनीशा बो तो चुक्र यह एक बड़ी कहावत है कि जब भी कोई काम शुरू किया जाया है तो हम कहते हैं लेडीज फर्स्ट और इसका मैं सबसे बड़ा समर्थख हूँ इसलिए काम ऐसा ही होना चाहिए लेडीज फर्स्ट इसलिए मैं सबसे पहले बुला रहा हूँ विपिन बत्सल चर्मा को जोता काली कि अधिन बत्सलिए लोडा को मैं बहुत बहुत दन्यवाद दूँगा कि उन्होंने यहां पर हमें मुका दिया श्यमारू पीवी का भी मैं बहुत बहुत दन्यवाद अरपित करना चाहता हूँ मैं हासी के कुछ मुट्टक आपके सामने पस्तुत करूंगा जी गुंगट उठा के दीवाना जिला बना दिया गुंगट उठा के दीवाना जिला बना दिया गुंगरू बजा के गाव जो शिला बना दिया होटों पे लिपिस्टिक लगा के जूम के तुने होटों पे लिपिस्टिक लगा के जूम के तुने ये ताज महल सारा लाल किला बना दिया हाथों में उसे फिल्म की टिकीट दे गई वो प्यार मोह बत की नई रीत दे गई देखी जो पूरी फिल्म बिना छेड चाड के देखी जो पूरी फिल्म बिना छेड चाड के वो लड़की जाते वक्त शिला जीत दे गई अब समझे में आया ये मुक्तक सुन्णदे के बाद के तुने वोट क्यू काते इंदी साईत ते रिढी रहलेगा तुमारा वे पिन ज़त शार्मा वाँ हाथों की उंगलियों पे मुझे वो नचा रही खाना वो दिन में साथ बार का पचा रही माने मेरी दिया उसे बोलाड प्यार के शादी के बाद बीवी मा इकेन जा रही क्या बास है? कुछ तेर बाद होश उड़े सची ये जानकर के लड़की बड़े चाव से खेनी जबा रही के लड़की बड़े चाव उसे खेली जबा रही कि यहां बहुत बढ़ पर्याद उन्हें अपने हाथ से के मुख्टक रखे जिवे में हाथ से की कमी है निश्चित वर जजटना है अतना कम है लेकिन लोग तो तुमारा जो मुख्टक दुने पड़ा हुससे मुझे एक बात बहुत अच्छी आगई वो तीन दोस्ते अब की पूजा पाथ में लगा जाता हुससे छुप रहेगी दो नेका हूं, मैं क्या करता हूं? मैं खुद बिमार होने के एक्टिंग करता हूं, तो फिर ज्यादा चूप रहेगी। दोनों ने प्रयास्चुरू करती है, तीसरा चार दिन में ही आ गया। अपनने कर दिया कान, अब ज्यादा नहीं बोलती है। तो उन्हें तीन दिन में क्या किया गुटका खाना सिखा दिया अब क्या बोले इतने बढ़िया प्रक्ति देखो यह अहिंसक तरीका है जीवन में और यह अहिंसक तरीके अपनाये जाने चाहिए बाचीत हो तो क्या दिक्कत है अब पती-पती में जगड़ा हो के अपस में अब जगड़ा हो तो पत्नी बड़ी समझदारी से बले दो को मैं ऐसे कैसे लड़ते रहेंगा आखिर हमें तो साथी रहना है थोड़ा तुम जुख जाओ थोड़ा मैं जुख जाती हूँ बोला ठीक है तो पहले तुम जुखो उसे जुखा बोला आप सौरी बोलो माफ कर दूँगी तो जीवन में ये सब कुछ चलता रहता है लेकिन जीवन में प्रेम भी तो आवशक है लेकिन प्रेम करने वाला पती कुछ-कुछ अजीब मिल जाए तो क्या होता है ये शशी पांडे हमें बताने वाली है अब शशी पांडे क्या बताने वाली है तो शशी पांडे ही बता झाली आपकूणिहर दीन तो पति कैसे हो जाते हैं शादी के कुछ दिनों बाद जो पहले होते हैं कि बेभी, तुम जो चाहोगी वैसा ही होगा बेभी? यह, जानू… बेभी है ना? तो वो भुढ़ी के बाद कैसे हो जाते हैं तो अगर पती चटोरा हो जाए तो कितनी मुसीवत आ जाती है वो मैं आपके सामने जादा मुसीवत तब आती है जब दोनों साथ में पानी पूरी के ठेले पे जाते है तुझ जगा खराएं, तुझ जगा खरिये में उच्छाई खाये, तुझ आप खालिये आपके तुझ आपकेश शादी बाद, सहीं अमिले चतोरे सहीं आपकेश शादी बाद, सहीं आमिले चतोरे बाहर ना जाए, सर मेरा खाए हर दो घंडे में चाळ बनवाए हर दो गंटे में चाय बनवाएं कभी वो डोसा बनवाएं बोले कभी भटूरे सखीरी शादी बाद सैया भए चटूरे सखीरी शादी बाद काम ना काज है धाई मन अनाज है आफिस ना काम है फिर भी करते वो साज है खाने ने उन पर ऐसे डाले तोरे सखीरी शादी बाद सही कि अबए चटूरेस खीरी शादी बाद सहीं अबए चटूरे और क्या करते हैं वो रखती हूं कि मेरे काबो में कैसे अडंगे ड गालते हैं वो सुनिए गा निरे बाज़ इस करते धिन भर इपर इपर इस फिर इते, मैं यह कर इन कम एंडाte, मैं यह काम कर ती कहते कामों mijnagle के कामों में मेरे हादम तम अटकाए रहते रोडे, सखीरी शादी बाद, सईयाभई चटोरे सखीरी शादी बाद, सईयाभई चटोरे सखीरी शादी बाद. बहुत है शेचिकुट। कि शादी बात सहीया मिले चाटोरे तरह पहले चाटोरे नहीं थे नहीं ठीज विफो सादी होते हैं अदमी चाटोरा होगया तो इतना था खाना बना बना इप बना दो अच्छी बात है हां खराब बनाना शुरू कर दो फिर ऐसे पत्तियों के बाद भी इलाज होता है एक दिन पत्ति बोला बेचरा आज बार खाना खाएंगे पत्नी कुछ चल जो में तयार होती हूं हां तयार हो जा चटाई बिछा रहा हूं बार ढार खाना खाना है यह ठोड़ी का कहा जरे बार खायeli के बैट के तरीका अपने बाद सारे अच्छे है हमने जीवन तरीकों जूड़ने भी निकाल दिया घर में खाना जिनके खराब बनता है वे उसरा इंजाम कर लेते हैं दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिने भोजन मिलता नहीं जेने अंड नहीं घुन्हा हैं। उनके मेरा में अजरा सोचे है। जब आप ऐसे चित्र देखते हैं कि लोग फीचल में गिरहोए चावल के दाने बीन के खा रहे हों। जब लोग फीक मांग के खाना खा रहे हो, जब चूले जलते हो पर उनमें तवा नहीं होता हो, जब तवा होता हो लेकिन उस पर डालने के लिए रोटी नहीं होती हो, तब जब माएं आटा घोल के पी जाती हो कि खाने के लिए गर में कोई सबजी नहीं हो, उस वक्त हमें पर भी मुस्कुराहट हो, उसके चेहरे पर भी हसी हो, उसकी जिंदगी में भी फिर्शू की है। उसके पहले में बला रहा हूँ एक ऐसी नवयूती को, जिसका गीत आप सुनेंगे तो आप कहेंगे कि भी वाह, जिसे मोहबत ना भी हो रही होगी, वो सोचेगा कि भी गीत सुनके आप मोहबत कर ली जाये, तो क्या दिकत है। नाम है उनका, मनीशा शुक्लाः आप लोगों ने अकसर पुरुशों का कहते सुना होगा कि तुम महिलाए सारा दिन घर में करती क्या हूँ आज ये गीत सुनाती हूँ और ये बताने की कोशिश करती हूँ कि एक फुल टाइम वरकिंग हाउस वाइफ क्या करती है उस नौ से साड़े पांच के समय क्या बात तुम्हारी आदों का सामा हैं कैडगी को सांव से दिता है दीवारों को का तुम्हारी आदों का सामा हैं क्या वाइफ मशा मैं एक्रिश रक रही हूं देखेगा खर जाई अखबार की जिससे घंटों बति आते हो नास पिटे शतरंज नहीं तुम जिससे उकताते हो बैरी चश्मा पलभर को भी नैन न छोड़े खाली और चूकर होट तुम्हारे आई चाई भरी ये प्याली और तुम्हारी टेबल पर हाए और तुम्हारी टेबल पर मुस्काता मीठा पान गुम्हारी आदो का सांग बहुत बढ़िया मुश्या और एक द्रिश देखेगा काट रही है बालकनी वनवास तुम्हारा दिन भर गमले की चंपा की खातिर सौत तुम्हारा दपतर अलग लगे दर्वाजे की घंटी को च्छुन तुम्हारी और तुम्हारे विन लगता है समय घड़ी को भारी तुम लोटो तो आजाती है तुम लोटो तो आजाती है घर में फिर से जान तुम्हारी क्या दो का समा तुम्हारे बहुत बढ़िया मरीशा एक स्थ्री जब किसी से प्रेम करती है तो उसे ही नहीं उसका पूरा घर अपनाती है सुनिये गा अध खुलती खेड़की से लिपटे परदे की उलजन में तुम सासों के चंदन में तुम नैनों के दरपन में तुम तक ये की खुश्बों में तुम सिल्वट में चादर की क्या बात है मरीशा तुम तक ये की खुश्बों में तुम सिल्वट में चादर की तुम घर में तुमें रहती है परचाई इस घर की नेम प्लेट को भी मिलती है, तुमसे ही पहचान, तुहारी आदो का सामा, तुहारी आदो का सामा बहुत बढ़िया वानिशा, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया वाह मनिशा बहुत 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 बदाए काट का बढ़ाया विशेश एपिसोड है कि हमारे पास दो महिला हैं दो कवित्रिया है और एक कवी ही और इसमें भी दो ऐसे हैं जो पहली बार टेलिविजिन पर आए हैं और इससे जादा खुशी की बात क्या हो सकती है हम रोज नई प्रतिवाओं को लेकर आते रहें प्रतिवाओं आपके बीच में अपनी कविताएं पढ़ती रहें हो सकता है कुछ प्रतिवाओं अभी इतनी परिपक्व नहों उनकी कलम कच्ची हो लेकिन सबसे बड़ी बात यह को उनमें मादा है उनमें संभावनाएं हैं उनमें एक इच्छा है आगे बढ़ने की और जब किसी में इच्छा हो आगे बढ़ने की तो प्रकृति को नियती को कायनात को साथ देना चाहिए कि हम उने आगे बढ़ाएं मैं इश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि मुझे और शेमारू टीवी का इसका माध्यम बनाया इसका नमित बनाया कि हम इन प्रत्वाओं को सामने लेकर आ सकें बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इन प्रत्वाओं को नकेवल अपने घरों में टेलिविजन के माध्यम से बल थे करो मैं रहा है तो चैनल के हैं तो कि मैं कह रहा हूं और मैसलिय कह रहा हूं कि आपकामाल के और कमाल के नहीं होते तो क्या मैं कहता कि आप कमाल के हैं। और ये भी कितना कमाल है ना कि मैं कह रहा हूँ कि आप कमाल के हैं। तो जिंदेगे में कमाल बड़ी कमाल की चीज है। अरे वाह। कितना कमाल है ना। कि इतनी जगे कमाल आ गया। अलग जिन्दिक में माल की जरूत है, महां कमाल आ रहा है लेकर एक शब्द अलग अलग जगे है सीखिए भी कुछ जैसे किसी को पूचा टीचर ने यमक अलंकार हिंदी में क्या होता है यमक अलंकार वो अलंकार होता है तुम भी सीखो जब एक शब्द अलग अलग जगे आये लेकिए उसका अर्थ अलग अलग हो शब्द एक हो जैसे माया गोविंजी का एक बड़ा पसित गीता उसमें था के सांज थी यो हाथ में था सांज का दिया और डाकिये ने द्वार तबी खट खटा दिया और मेरा ही लिखा पत्र हात में दिया कि डाकिया तो चल दिया बुझा दिया दिया यमक अलंकार लेकर अजकल के चोकर है उन्हें क्या पता उनके उदार्ण भी उन्हीं की टाइप के है हां सर क्या कह रहते बोले बैं यमक अलंकार एक ही शब्द हो अलग अलग जगे आये लेकिन उसका अर्थ भी अलग अलग ओशर देखी हो हाँ तो सुनो सर अब हम स्कूल के छोरे धरने पर नहीं बैठते हैं तो पुलिस ऐसी जगी धरने लगती है कि धरने वाली जगे को कहीं धरने के काम नहीं आती है अब बच्चे बच्चे कुछ भी कर सकते हैं ना अब एक बच्चा मुने मिला वाला की बात थोड़ी मतलब क्या को हूँ नहीं बता सकता लेकिन बता इतो बच्चे बच्चे ने कह दिया तो क्या हुआ मैंने बच्चे को देखा पार्टी में पहले उससे दाल चावल कहा है फिर बदाम का अलबा खाया और फिर वापस दाल चावल कर दो लें गए क्या है प्लानिंग मैंने प्लानिंग आयमकल का है मता कराब देखाल ड्लिया आधर हम्ले हुल्टी भी हो रही है थोड़ा सा पेट भी खराब है पहले दाल चावल खाए लिए फिर बदाम का अलबा खालिया फिर दाल चावल कॉपि उल्टी और निकल जाएंगे और मालो तो भी दाल चावल बादाम कालवा सेफ रहेगा यानि कुछ भी हो सकता है लेकिन कुछ करने वाला चाहिए आज इस देश में इतनी प्रतिभाय है जिने आगे लाने के लिए किसी के तो कुछी को तो बीडा उठाना था लेकिन नहीं हुआ हमने सोचा हमें ये करना चाहिए और हमने किया और हम कर रहे हैं हम ऐसी प्रत्वाओं को गाओं से ढूंड के लेकि आ रहे हैं शेर के तमाम हिस्तों से दुनिया भर के जितने ख्षेत्रे हैं इस हिंदुस्तान में वहां से अपनी कविताय प्रस्तुत करों आप जाने कि ये देश कितनी बड़ी खाने जहां हीरे हीरे छुपएवे हैं उन्हें इस तीन लोग हमारे साथ है जिसमें से एक कुछ दिनों पहले वाब हुआ ने ढूंडा था सबसे पहले हम उसे यहां इस कैमेरे के सामने लेके आया थे उसका नाम है रुफित जन्नाट जो इंदौर से हमारे बेच में आता ह और बड़ोरा गाँ है तुमारा बड़ोरा गाँ वो नाव में है जो बहुत छोटा सा गावे हजार बारासों की आपादिये वहां से आते हैं अनुफा वग्यानी को और बक्सर बिहार की पवनी कुमारी हम त्रीनों का दबर्दा स्वागत जर्थ हम सबसे पहले बुलाते हैं अनुफा वग्यानी को हमारे उत्तर प्रदेश का भावकाल बहुत बढ़िया है जब नया नया कोई आसिक तयार होता है तो कभी-कभी बेरोजगारी में ऐसे काम कर देता है कि सदियों तक उसे याद किया जाए चार पंक्तिया सुनना उत्तर प्रदेश के परपेश में कि मैं दिल के मामले में बेकरार हो गया इतना किया था प्यार की बुखार हो गया जब पूरी तरह से ही बेरोजगार हो गया महबूबा के गहने चुरा फरार किस लिए हुए आपको पता है अभी कुछ समय पहले हमा परवन जनसंख्या में आ गया है और उसमें सबसे वड़ा योगदान उत्तर प्रदेश का है अच्छा उत्तर प्रदेश का योगदान इसलिए है कि हम लोग काफी सांस्कृतिक विचार धारा को मानते हैं और ज्यादा जनसंख्या होनी की वज़े से बेरोजगारी अधिक ह सरकारी नोगरी मिल नहीं रही तो लड़के कर क्या रहे कि बगबत किया बहुत तभी बेबाक रहे हैं लटकी जो देखी भरतियां आवा कर रहे हैं और सिथित बेरोजगार हम उत्तर प्रदेश के साड़ना चरजाएं खेत ताक रहे हैं साड़ना चरजाएं खेत ताक रहे हैं अच्छा खेत ताकने में दिक्कत भी है दो पंतियां हैं कि एक हांथ डंडा अच्छा जब उत्तर प्रदेश का अगमी जाता है खेत ताकने तो कईसे एक हांथ डंडा एक हांथ टार्च लेके बंधू खेत को ही ताकने रात भर जात खेत में रहूं तो घर आता है पडोसी खूब और घर में रहूं तो खेत सांड चर जाते हैं और सबसे समस्य क्या हो जाती है जब घर में बीबी ना हो तो थोड़ा सा पती का भौकाल बन जाता है लेकिन एक दुख है वो मैं अपनी तरफ से उसको गाने की कोसिस कर रहा हूं वियोक स्रंगार या फिर उसको आप कुछ भी समझ सकते हैं कि गलती पे मेरी टोंकने वाला भी नहीं है गुसे को मेरे रोंकने वाला भी नहीं है टामी भी मरा बीबी भी बाजार गई है अब घर में कोई भोंकने वाला भी नहीं है अच्छा ये जो पतनिया होती है भाई साहब बहुत बढ़िया पतनी मेरे बच्चे मेरी ही संपत्त हैं एक दिन मेरा पतनी से जगड़ा हो गया मैटर कुछ ज्यादा ही तगड़ा हो गया पतनी ने करदी मेरी पिटाई मित्रो मेरी कमर में बहुत मोच आई डाक्टर मेरी कमर में मरहम लगाते रहे और क्या करना है ये मुझे बताते रहे अ अरे पूरा सुनो, तुम लोग बहुत गडबड कर देते हो, पूरा नहीं सुनते हो, हम कमर दर्द में, डाक्टर सहब बीबी के साथ कमरे में रहें, कमरे में रहने कर्थ ये नहीं कि वो इसका जता रहे हैं, मेरी कमर का दर्द कैसे सही होगा, ये बीबी को बता रहे हैं, और यदि आप गलत सोच रहे हैं तो मुझे माफ करें असलीलता दिमाग में होती है पहले दिमाग को साफ करें बहुत अच्छे तुमने ठीक का अश्लीलता दिमाग में होती है दिमाग को साफ कर निश्टी अगर खराब हो तो वो जहन में सब कुछ होता है पर तुमने पंक्ति कही थी कि तुम पत्नी का चारण सपर्ष नहीं कर सकते क्यों सर इसलिए चरण सपर्ष नहीं कर सकते हैं सीधा बैकुंठ मिल जाएगा नहीं ऐसा नहीं है यह तुमने जिस कहा था चरण सपर्ष नहीं कर सकते हैं बहुत सीरियस नोट पर कहना चाहता हूं इस दुनिया में पती और पत्नी में पती पत्नी से बड़ा नहीं होता सबसे पहल सकता चरण उस हर व्यक्ति का छूना चाहिए जो आप कुछ सिखाता है जिससे आप कुछ सीखते हैं और पत्नी हमें बहुत कुछ सिखाती है कि कैसे अपने सपनों को ताक पर रखकर परिवार के सपनों को पूरा करें ये पत्नी सिखाती है कैसे अपने दर्द को भूल कर बाक नहीं होना चाहिए और इमें बहुत इमानदारी से कह रहा है मैंने मेरी पत्नी के चरण स्पस कई बार की हैं एक बार नहीं अगर कुछ ऐसी अच्छी चीज़ किया दिकत है इसमें जो सिखा है वो गुरू और जो भी सिखा है वो ठीक है इसलिए अपके जाओ तो ये मानसिकता ताक पे रख देना कि नहीं कर सकते तुम दोनों बराबर के हो और बराबर ही जिन्दगी निकालो ना तुम बड़े हो ना वो छोटी है बस इसे याद रख रख रहे और आईए अब तोगते हैं आगे बहुत बड़िया सुनाया है तुमने अब तुम आपे स्टार हो जाओगे अपने गाव में होई गए हो बस अब ये एपिसोड आते ही लोग कहेंगे बैं अनुफ़ा बग्यानी ने तो कमाल ही कर दिया अब हम उस रख को बला रहा है सर पृतमतों मैं आदरणी शेले सर का बहुत भूत धन्यावाद देना चाहूंगा रेधाय से कि वह एक बार पुना उन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में बुलाया यकिन मानिए हिंदी कविता के इस बड़े मंच पर जिन भी युमाओं को सर ने अफसर पदान के जिन भी शब्द सादकों को यहां बुलाया है उनके जीवन में बहुत अधवूत परिवर्तन हुए है उनके जीवन देगी बदल चुकी है कि एक अनोखा प्रश्न कहीं जवाबों को जन्म देता है एक अनोखा प्रश्न कहीं जवाबों को जन्म देता है मार्ग किसी सरीता का कई किनारों को जन्म देता है और आज वक्त स्वेम इस बात की गवाही दे रहा है और आज वक्त स्वेम इस बात की गवाही दे रहा है कि ये वो सितारा है, जो कई सितारों को जन्म देता है, ये वो सितारा है, जो कई सितारों को जन्म देता है, मित्रों, सर, देश के हर शेहर में आपको ऐसे टपूरी लोग मिल जाएंगे, जो फोकड में घुमा करते हैं, इदर उदर घुमते रहते हैं, अच्छा, इनके फेप यह मतलब इनके फेपड़ में भी जाननी देए लेकिन युवारधय सम्राड बनके गुंगते हैं युवारधय सम्राड पेलवान कुछ काम अतो वता ना तुमारा भई नगर निगम में यह वायर भी नगर निगम में खुण सी विभाग में हो अरे विभाग क्या मुकेज ब्या के पठ्थे हैं पर और अच्छा उससे पूछ लो कह लिए में अपने गूभू है और क्या इनका चित्र भी बड़ा विचित्र होता है उसले इनके चरीतर चित्रन के लिए मिने एक रचना लिखिये शिर्शक दिया टपोरी दादा की आरती आना लिजेगा कि जया जया टपोरी दादा दिया जया टपोरी दादा तुमको हर रक्षन चाहिए तुमको हर रक्षन चाहिए उटका और जादा दिया जया टपोरी दादा दिया जया टपोरी दादा दिया जया जया टपोरी दादा कुचा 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 का रता हात में श्रेष्ठ मुबाइल अटू चुका करता मतलब भले ही से पनियान में 17 खेदों पर मुबाइल पीस हजार का चलाते हैं और यह तो फिर भी में सभ्य परिवार का इसले बनियान के रहा हु आह आहा हा हा? चरिक्र देखना, यहाथ में स्रेष्ठ मोबाईल तुचक तुचक करता, तादा तुचूक तुचूक करता, कुब छेडता, उंगली करता, दोले रखता, टेटू रखता, और चन काट धारता, विया जायाता पुरी दादा, केश तेरे चीत कवरे, बाल रंग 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 रं किले, लगे के बाले, ऐसा लगे था चीडिया का घुसला हो, कि बाल तेरे चित कवरे, फटपटी पे तुचू है घुमता, दादा फटपटी पे तुचू है घुमता, मुख में भारा है ता माकू, पीचक पीचक करता, अचा मतलब इनकी जिन्द की उधार पे चलती भिया, मतलब यह बेड़ी भी पिएंगे तो दूसरे दे मांग के पिएंगे, पुरी जिन्द की उधार पे चल रहे, लेकिन मेरे पेग इसान करना कि मुझे को इसान मतलब इनके इनके गाड़ी के पिछे सुल्तान लिखा रहता है सुल्तान लेकिन रोज बाप के जूते खाते हैं नियम से कि आप आने ले ना कि कामर पे धीला सा चाटा बड़ा अदभुत लागे जापटेके खीचे ना कोई जापटेके खीचे ना कोई इसलिए तेज भागे पिया जाये टपुरी दादा आचा वर हमारे इंदोर का तपुरी कैसा होता है वो सुना कि सुबे सुबे मूह नहीं धो मोरे पोहे प्टूट पडे, दावा पह प्टूट पडे, दुनीयां भर के चटोरे, बुनीयां भर के चटोरे साराभा मे मिलते खाडे। । हांच नहांyt एडोल परी, दादा, ऑडोल गक्याND आरती जो कोई नर कावे, भीया जो कोई नर्क आवे कहत जनाट जी स्वामी कहत जनाट जी स्वामी नरक में घर पावे कि यदी यदी इन भटकते युवाँ का यदी भटकते युवाँ का समय नस्टे एसे होगा सर जदी भटकते युवाँ का समय नस्ट एसे होगा तो को हमारे भारत का फिर विश्व गुरू बनना के से होगा को हमारे भारत का लोगा अच्छे क्या आनंद दिया तुमने सब के सब जो है स्वतास्पूर जो खड़े हो गए और जब आज घर भी लोटेंगे उनको तुचुक तुचुक और पिचुक पिचुक जदूर याद रहने वाला है जैसी फोन हाथ में लेंगे तुचुक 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 लेकिन कमाल किया करने रोहित अधभुत बहुत बढ़िया मुझे अनुभव और पवनी और रोहित में बढ़ी खुशी है कि तुम जैसी प्रिथभाएं जो हैं हम लेखे आ रहे हैं और उन्हें यहां प्रस्तुत कर रहे हैं और तुम लोगों का दिल जीत रहे हो बहुत बढ़िया अपनी प्रथम शैले सर का बहुत बहुत अभार मुझे दुबारा इस तो में बुलाने के लिए चार पंक्तिया पढ़ते हूं कि किसी के हैं पुजारी हम किसी के हो पुजारी तुम किसी के हैं अभारी हम किसी के हो अभारी तुम और जमाने में कोई उंचा कोई नीचा नहीं होता कि कोई उचा कोई नीचा नहीं होता जमाने में किसी दर के भिखारी हम किसी दर के भिखारी तो वाँ वाँ पापनी वाँ बहुत बहुत अधीक फीड़ा होती है जब कभियों को बाठा जाता है कोई किसी जाती के पक्ष में लिखता है कोई किसी धर्म के भी पक्ष में लिखता है इसके आधार पर विवाद होते हैं तब पढ़ती हूँ कि किसी भी एक मजहब में एक सासब नहीं होता किसी भी एक मजहब में एक ससब नहीं होता किसी सिधान्त का अपवाद कोई कब नहीं होता कि किसी भी एक मजहब में एक ससब नहीं होता किसी सिधान्त का अपवाद कोई कब नहीं होता और कर्म ही धर्म है सबसे बड़ा मानव के जीवन का कि कर्म ही धर्म है सबसे बड़ा मानों के जीवन का याद रखना कभीरों का कोई मच्छब नहीं वाँ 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 बहुत अभार मैं छंद पढ़ती हूं सुनियेगा कि राज तंत्र हो परंतु राज धर्म राही यहां राजा पुरुशोतम प्रभुराम होने चाहिए मुद्दाई हजार हो भले ही इस धरती पे पर ये कमीत घनश्याम होने चाहिए और देश की सिमा पे बली बेटे की चढ़ा दे वैसी माताओं को कोटी शख प्रणाम होने चाहिए होली वाद दिवाली जैसे परव हो अनेक पर कुछ परवसाइनिकों के नाम होने चाहिए वाँ वाँ बहुत बढ़िया कहा जाता है कि काम, प्रोध, लोब, मोह, मद और मात्सर्य जैसे विकारों का होना गलत बात है विकार हो भी तो कैसा हो अगली पंक्ती में देखिएगा कि लोब हो तो धर्म का हो अभी मान पुन्य का विकारों के भी ऐसे कुछ आयाम होने चाहिए और शब्द शब्द भारती की आरती उतारे ऐसे कभियों के लिखे हर कलाम होने चाहिए क्या बाद बहुत बढ़िया पावनी कुमारी अनुफब अज्ञानी और रोहिज जन्नाग अगर इन तीनों की एवरेज एज में निकालों इस वक्त एक 26 का है एक पावनी तुमारी क्या 23-24 साल की उम्र है 25 जोहिट अगर एवरेज उम्र निकालों तो 25-26 निकलती है औसत आयू और 25-26 वर्ष के ये तीनों नौजवान यह हमें भविश्य के बारे में बड़ा विश्वास देते हैं और हमें बताते हैं कि कविताय लिखी जा है हम अंडास बदल सकता है भावभूमी बदल सकती है लेकिन कविताय जिन्दा है कविताय जिन्दा रहेगी और जब-पविताय जिन्दा रहेगी हम इसंदा रहेंगे फि Caucasus बालकर कुछ नहीं कि Jake बाँ, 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 बाँ!